Lalganj नगर क्षेत्र में दीपावली के पूर्व संध्या पर Lalganj पुलिस ने अवैध पटाखा विक्रेताओं को दुकान बंद करने की दी सख्त हिदायत, फिर भी बिक रही खुलेआम पटाखा। खबर Lalganj से है, जहां Lalganj नगर क्षेत्र में दीपावली के मौके पर अवैध पटाखों की बिक्री को लेकर Lalganj पुलिस के द्वारा सख्त हिदायत दी गई है कि पटाखा न बेचा जाए तथा कई दुकानों को बंद करा दी गई है। फिर भी पुलिस के जाते ही पुनः पटाखे की बिक्री शुरू कर दी गई। कई दुकानदार दुकान के आगे से शटर बंद कर दुकान के पीछे से पटाखा बेच रहे हैं। कुछ दुकानदारों ने बताया कि लाखों रुपए के पटाखे हैं, पुलिस बंद करवा रही है तो बैक डोर से न बेचें तो क्या करें। आपको बता दें कि पटाखा बेचने का सरकार के द्वारा कुछ मानक दी गई है, जैसे बिजली के तार के नीचे और ट्रांसफार्मर के आसपास दुकान न हो। दस दुकानों के समूह से इतनी ही दुकानें के समूह के बीच पंद्रह मीटर का फासला रखना होगा। खुले पटाखों के बेचने की अनुमति नहीं होगी। दुकान में पाँच किलो क्षमता का अग्निशमन उपकरण रखना होगा। दुकान में बालू से भरी दो बाल्टी और पानी भरा ड्राम के साथ ही दो बोरा अतिरिक्त बालू और बेलचा भी रखना होगा। दुकान में लालटेन, मोमबत्ती, लैंप या किसी भी चिराग का प्रयोग प्रतिबंधित होगा। दुकान के अंदर वायरिंग लाइसेंसी लाइनमैन से ही करानी होगी। लेकिन इन सभी मानकों को Lalganj के पटाखा विक्रेताओं के द्वारा ताक पर रख धड़ल्ले से पटाखा बेचा जा रहा है। तीन पुलवा चौक, महावीर चौक, गांधी चौक, मेन रोड, पुरानी पोस्ट ऑफिस चौक सहित कई जगहों पर खुलेआम पटाखों की अवैध बिक्री की जा रही है। इस मामले में Lalganj थाना अध्यक्ष अमरेंद्र कुमार ने बताया कि वैसे पटाखा विक्रेताओं को चिन्हित की जा रही है जिन्हें हिदायत दी गई है कि पटाखा नहीं बेचना है और वह पुनः बेच रहे हैं या फिर अनुज्ञप्तिधारी नहीं है या पटाखा बेचने की मानकों को पूरा नहीं करते हैं। इन सभी दुकानदारों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि Lalganj मेन रोड में कुछ वर्ष पूर्व में पटाखा दुकान में आग लगने के कारण लाखों रुपए की क्षति हुई थी तथा कई दुकानों में आग लग गए थे। जिस समय प्रशासन तथा स्थानीय लोगों की तत्परता से आग बुझाई गई थी, पुनः ऐसी अनहोनी न हो इसे लेकर पुलिस तो सतर्क है, लेकिन पटाखा विक्रेता इसे ताक पर रख चुके हैं। अवैध पटाखा विक्रेताओं की इस रवैये से साफ हो चुका है कि Lalganj पुलिस की खौफ अवैध पटाखा विक्रेताओं में नहीं है।